नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मनोविज्ञान और जीव विज्ञान में तनाव के बारे में प्रकाश डालेंगे, जिसे हम स्ट्रेस और डिस्ट्रेस भी कह सकते हैं। आपने देखा होगा, जब भी कोई परिवर्तन पर्यावरण में होते हैं, उसका असर हमारे शारीरिक कार्यकलाप में भी दबाव डालते हैं। उस दौरान बहुत सारे जीवों में अपने कार्य के विपरीत कार्य करने की प्रवृत्ति देखी जाती है, यानी अपने रूटीन वर्क को छोड़कर जीव दूसरे ही कार्य करने लगता है। ज़्यादातर मामलों में देखा गया है तनाव अस्तित्व को बढ़ावा देता है, क्योंकि यह जीवों को तेजी से बदलती पर्यावरणीय परिस्थितियों के अनुकूल होने के लिए मजबूर करता है। उदाहरण के लिए, जिस प्रकार हम रेगिस्तान के इलाके में जाते हैं, वहाँ पर हम पानी को कम इस्तेमाल करने की सोचते हैं ताकि पानी की कमी न हो, यानी हालात के मुताबिक हम अपने आप को ढालते हैं। हालांकि जब किसी जीव की तनाव के प्रति प्रतिक्रियाएं अपर्याप्त होती हैं या जब तनाव बहुत अधिक होता है तो जीव की बीमारी या मृत्यु का कारण बन सकती है, जिस स्तर को हम डिस्ट्रेस भी कहते हैं। और यह डिस्ट्रेस कभी-कभी और भी संकट को पैदा कर सकती है। मनुष्य अन्य सभी जीवों के समान है, जबकि यह तनाव हर प्राणी में देखा जा सकता है, लेकिन मनुष्य के अतिरिक्त और प्राणी का तनाव समझना थोड़ा हमारे लिए कठिन भरा होता है। यह तनाव सभी प्राणियों में बुनियादी शारीरिक तंत्र के माध्यम से तनाव पर प्रतिक्रिया करता है। हालांकि मनुष्यों में तनाव एक सीमा तक होना अच्छा है, लेकिन कभी यही तनाव डिस्ट्रेस तक चले जाता है। यानी इसको इस माध्यम से समझने का प्रयास कर सकते हैं। यदि आपको चार रोटी खाने की भूख है और आप चार रोटी की जगह आठ रोटी खा लेते हो, उस दौरान यह अतिरिक्त खाया हुआ भोजन आपके लिए लाभदायक न होकर नुकसानदायक साबित होता है। उसी प्रकार तनाव का एक सीमा तक होना अच्छा होता है। इसी तनाव को जब आगे बढ़ावा मिलता है तो यह तनाव डिस्ट्रेस तक चले जाता है, जो आपके लिए हानिकारक होता है। हर इंसान के तनाव का कारण भिन्न हो सकता है। अमूमन जो तनाव और उसके प्रभाव जो देखने को मिलते हैं, तनाव तीव्र, दीर्घकालिक या दर्दनाक हो सकता है। मनुष्य में तीव्र तनाव की विशेषता तत्काल खतरा होता है, जो थोड़े समय के भीतर होता है और जो सहानुभूति तंत्रिका तंत्र की लड़ाई या उड़ान प्रतिक्रिया को सक्रिय करता है, जैसे किसी वाहन दुर्घटना से बाल बाल बचना और कुत्ते द्वारा पीछा किया जाना तीव्र तनाव के उदाहरण हैं।
क्रोनिक तनाव की विशेषता निराशा या चिंता के स्रोतों की लगातार उपस्थिति है, जिसका सामना एक व्यक्ति हर दिन करता है। नौकरी की अप्रिय स्थिति, पुरानी बीमारी और बचपन या वयस्क जीवन के दौरान होने वाला दुर्व्यवहार ऐसे कारकों के उदाहरण हैं जो दीर्घकालिक तनाव का कारण बन सकते हैं। इस प्रकार के तनाव में लड़ाई या उत्तेजना प्रतिक्रिया शामिल होती है। अभिघातज तनाव यह वो तनाव होते हैं जो जीवन घातक घटना के घटनाओं के द्वारा होते हैं, जो भय और असहायता उत्पन्न करती है, जैसा कि किसी बवंडर में फंस जाना या फिर आग और युद्ध जैसी घटनाएं इसके उदाहरण हैं, जो बहुत दर्दनाक तनाव को पैदा करने में सक्षम हैं। ये घटनाएं कभी-कभी डिस्ट्रेस का कारण बनती हैं। दीर्घकालिक तनाव के मामले में इसमें कोई संदेह नहीं है कि संभावित तनावपूर्ण स्थितियों को नियंत्रित करने में किसी व्यक्ति की सफलता या विफलता उसकी कार्य करने की क्षमता पर गहरा प्रभाव डाल सकती है। तनाव के प्रति शारीरिक प्रतिक्रियाओं में मध्यस्थता में जैव रासायनिक परिवर्तन महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन रासायनिक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप मनोवैज्ञानिक गड़बड़ी हो सकती है। तनाव से जुड़े अधिकांश रासायनिक परिवर्तन सहानुभूति तंत्रिका तंत्र की उत्तेजना, विशेष रूप से लड़ाई प्रतिक्रिया का परिणाम होते हैं। तीव्र तनाव में आपके शरीर की ग्रंथियों से कैटेकोलामाइन नामक पदार्थों की रिहाई होती है, जिसमें एपिनेफ्रिन, नॉरपेनेफ्रिन और कोर्टिसोल शामिल होते हैं। ये पदार्थ हृदय गति को बढ़ाकर मस्तिष्क में ऑक्सीजन वितरण बढ़ा देते हैं, जिसके कारण कंकाल की मांसपेशियों में रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करके और रक्त शर्करा के स्तर को बढ़ाकर शरीर को तत्काल खतरे पर प्रतिक्रिया करने के लिए तैयार करते हैं। दीर्घकालिक तनाव में आपको इसके कई तरह के शारीरिक परिणाम होते हैं, जैसा कि उच्च रक्त शर्करा का स्तर भी इसमें शामिल है, जिसमें टाइप टू मधुमेह हो सकता है और उच्च रक्तचाप जो हृदय रोग का कारण बन सकता है, क्योंकि कुछ कैटेकोलामाइन जैसे नॉरपेनेफ्रिन मस्तिष्क में न्यूरोट्रांसमीटर के रूप में कार्य करते हैं। ये पदार्थ अनुभूति और अन्य मानसिक प्रक्रियाओं को बदल सकते हैं, जैसा कि आपकी एकाग्रता खराब हो सकती है और आपके मूड में बदलाव आ सकते हैं, या फिर आंदोलन, अवसाद और चिंता हो सकती है। यदि आपकी ग्रंथियां लंबे समय तक तनाव से प्रेरित हैं तो इस स्थिति में आपको अन्य बीमारियों से खतरा बढ़ सकता है।
जैसा कि पेट में अतिरिक्त चर्बी का जम जाना और समय से पहले बालों का सफ़ेद हो जाना। इसका एक और कारण है, जो व्यक्ति उच्च कैलोरी आहार का सेवन करते हैं वे वे हार्मोन इंसुलिन के ऊंचे स्तर के कारण क्रोनिक तनाव के दौरान विशेष रूप से वजन बढ़ने के प्रति संवेदनशील होते हैं। यदि आपको तनाव से मुक्त रहना है और इस तनाव को अपने आसपास नहीं भटकने देना है, अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करके स्वस्थ रहा जा सकता है, जैसा कि व्यायाम, ध्यान जैसे योग, पर्याप्त आराम और आहार में संशोधन जैसे शराब और कैफीन का सेवन कम करने से मध्यम तनाव से राहत मिल सकती है। यदि तनाव के लक्षण गंभीर हैं, ऐसे तनाव में मनोचिकित्सा की आवश्यकता हो सकती है। और कई मामले ऐसे देखे गए हैं जिसमें आप अपने तनाव को भूलकर अपना थोड़ा सा समय किसी जन समूह को सहायता करके अपने तनाव को कम कर सकते हैं, क्योंकि यह भावना हमको यह सिखाती है, जब जब हम दूसरों को मदद कर रहे होते हैं उस समय हम अपने तनाव को भूल जाते हैं और हमारे अंदर एक सहानुभूति पैदा होती है जो हमें तनाव से बाहर निकालने का एक कार्य करती है। और फिर एक और दूसरा तरीका भी अपना सकते हो, अपने परिवार के साथ सामाजिक बंधन को मजबूत करने से भी तनाव कम हो सकता है और इससे आपके स्वास्थ्य में सुधार हो सकता है। अब फिर आ जाते हैं तनाव किन किन लत के कारण होता है। यदि किसी नशीले पदार्थ के सेवन करने के आदी हैं तो निश्चित रूप से आपको तनाव हो सकता है, क्योंकि नशीले पदार्थ मानव व्यवहार को प्रभावित करती हैं, जो निश्चित रूप से आपके शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण के लिए तनावपूर्ण होते हैं। जब कोई व्यक्ति यदि नशीले पदार्थ का उपयोग बंद करने की सोचता है, उसे इन पदार्थों का उपयोग बंद करने में अत्यधिक कठिनाई होती है, क्योंकि व्यक्ति उन पदार्थों का आदी हो जाता है, जैसे ड्रग्स, कोकीन, ओपिओइड और मेथमफेटामाइन शामिल हैं। और तंबाकू में पाया जाने वाला एक पदार्थ निकोटीन होता है। धूम्रपान और तंबाकू के उपयोग से व्यसनकारी प्रभावों के लिए जिम्मेदार है। इन उत्पादनों के उपभोग से आपको कहीं अन्य प्रकार की लत लग सकती है, जिसके आप आदी हो सकते हैं। लत के कारण अलग-अलग हो सकते हैं। किसी भी व्यक्ति में नशे की लत जोखिम को बढ़ावा देती है। लत अक्सर अवसाद और चिंता के साथ होती है और प्रभावित व्यक्ति इस बात से अनजान हो सकते हैं कि लत का उनके जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ रहा है, जिसमें काम, पारस्परिक संबंध, वित्त और शारीरिक स्वास्थ्य शामिल हैं। यहाँ तक कि आदि व्यक्तियों को हानिकारक प्रभावों के बारे में पता होता है, तब भी वे नशीले पदार्थ के उपयोग की पुनरावृत्ति को रोकने में असमर्थ हो सकते हैं। इसके अलावा नशीली दवाओं की लत और लंबे समय से शराब की लत के मामले में यदि अचानक बंद करने के प्रयासों से गंभीर लक्षण भी हो सकते हैं, यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकती है। यदि आप नशीले पदार्थों का सेवन करना बंद करने की सोच रहे हो तो आपको मनोचिकित्सा से लाभ मिल सकता है, क्योंकि मनोवैज्ञानिक तनाव शारीरिक कामकाज को संकट की हद तक प्रतिकूल रूप से प्रभावित करता है। ऐसा माना जाता है कि भावनात्मक तनाव मौजूदा बीमारी को बढ़ाता है। Thank you.